Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ confined space में वर्क कैसे किया जाता है, ठीक है। क्या-क्या उसकी सेफ्टी प्रिकॉशंस रहती हैं, वर्क करने से पहले क्या-क्या हमें चेक करना होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें confined space के बारे में, confined space में कैसे सेफ-, सेफ्टी हम रखते हैं, वो सारी चीज़ें आज मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले confined space होता क्या है, ठीक है। तो confined space एक ऐसी जगह है जहाँ पर एक पर्सन अंदर जाकर उसमें काम कर सकता है, ठीक है। वो इतनी बड़ी जगह होती है कि वहाँ पे आप जाकर काम कर सकते हैं, पर प्रॉब्लम क्या होती है, वहाँ पे लिमिटेड जगह रहती है, ठीक है। उसमें जो एंट्री करने की रह-, जगह जो रहती है वो लिमिटेड रहती है, ठीक है। और उसके अंदर आप रेगुलरली मतलब कंटिन्यूअसली वर्क नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब क्या होता है, वो एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर ऑक्सीजन नहीं होता है, तो ऑक्सीजन जहाँ नहीं हो तो वहाँ काम करना रेगुलरली पॉसिबल नहीं है, है ना। तो क्या होता है, वहाँ पर वर्क करने के लिए जब जाते हैं तो कुछ प्रिकॉशंस लेनी पड़ती है, कुछ सेफ्टी पर ध्यान देना होता है, उसके बाद हम confined space में वर्क कर सकते हैं, ठीक है। और confined space में वर्क करने के लिए उसी पर्सन को भेजेंगे जो उस confined space में वर्क करना जानता हो, ठीक है। उससे पहले क्या-क्या प्रिकॉशंस लिए जाते हैं confined space में वर्क करने जाने के लिए, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। Confined space तो पता चल गया जिसका एक ही वे हो आने और जाने का, और जहाँ पे ऑक्सीजन लेस हो, ठीक है। एक ऐसी बंद जगह जहाँ पे आने जाने की एक ही एंट्री और एग्जिट पॉइंट हो और वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो, उसे बोलते हैं confined space. अब देखिए confined space में एंट्री कैसे लेते हैं, ठीक है। जो एंट्रेंट रहता है, मतलब जो उसके अंदर जाता है, वह, वो जा, जो उसके अंदर जाता है वो कौन होता है, उसके अंदर काम करने वाला, ठीक है। एंट्रेंट होता है अंदर जाके काम करने वाला, और अटेंडेंट जो होता है वो एक वो पर्सन होता है जो उसके साथ खड़ा रहेगा, बाहर बाहर ही रुका रहेगा, किसके लिए, इमरजेंसी के लिए। क्योंकि जो confined space में वर्क कर रहा है, अगर उसको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कोई होना तो चाहिए ना उसका सुनने वाला। ऐसा तो नहीं कि उसे अंदर अकेला छोड़ दिया, वो काम करके खुद बाहर निकल आए, ऐसा नहीं होता। एक पर्सन होता है जो अटेंडेंट कहलाता है, उसको उसकी देखभाल के लिए वो बाहर खड़ा रहता है, जिससे जो भी confined space में वर्क कर रहा है उसे कॉल, इमरजेंसी कॉल करना हो या कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी सिचुएशन ऐसी आए कि उसे किसी और की ज़रूरत हो, तो वो अटेंडेंट जो है वो सब संभाल लेता है, ठीक है। अब सेफ्टी रिप्रेजेंटेटिव क्या होता है, जो भी confined space में वर्क करने जा रहा है तो उसको परमिट पहले मिलना चाहिए। Confined space में वर्क करने के लिए परमिट पहले होना चाहिए, तभी उस confined space में वर्क कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि, उम, सीधे गया और वर्क करना शुरू कर दिया, आपको लगा कि confined space में अभी काम करने की ज़रूरत है तो वर्क करना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता है। पहले परमिट इशू कराना होता है, उसके बाद ही आप confined space में जाके वर्क कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये तो बात हो गई एंट्री की। अब एंट्री करते वक्त क्या-क्या ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं उनके बारे में मैं बताऊंगी। देखिए, एंट्री करते वक्त क्या होता है, एंट्री और एग्जिट करते वक्त क्या होता है, जो भी पर्सन उसमें काम करने जा रहा है उसको बहुत डिफ़िकल्टी होती है, जो भी ज़रूरत का सामान होता है वो ले जा ले जाके, है ना, ले जाने में उसको बहुत प्रॉब्लम होती है। जैसे कि क्या है, एस सी बी ए जो रहता है वो क्या रहता है, ब्रीथिंग अपरेटस रहता है, एक सेल्फ कंटेंट ब्रीथिंग अपरेटस रहता है जो कि उसे ले जाना होता है, ठीक है। कुछ लाइफ सेविंग इक्विपमेंट्स रहते हैं वो ले जाना होता है, और लैडर होती है, और ऐसा ना हो लाइट की प्रॉब्लम हो तो टॉर्च लाइट भी लेके जानी होती है, सारी चीज़ें उसको लेके जानी होती है। पर थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है इसके रिगार्डिंग, क्योंकि क्या होता है जब एंट्री कर रहा है उस दौरान उसको थोड़ी डिफ़िकल्टी होगी, क्योंकि जो वे है वो बहुत ही छोटा रहता है, ठीक है। ओपनिंग्स क्या रहती हैं उसकी बहुत स्मॉल रहती हैं, इस वजह से थोड़ी प्रॉब्लम आती है। तो देखिए क्या करते हैं, पहले पहले वही सेम क्या करेंगे, वर्क परमिट इशू करवाएंगे confined space में वर्क करने के लिए। पहले क्या होगा, जो भी वो टैंक है, मान लीजिए वो किसी ऑयल का टैंक है और वहाँ पे मान लीजिए कोई लीकेज हो रहा है, ठीक है, कोई लीकेज हो रहा है ऑयल में, तो क्या करेंगे, ऑयल का टैंक पहले खाली करेंगे, वो तो खाली हो गया। अब मान लीजिए उसके अंदर कुछ वेपर्स रह गई, ठीक है, और पर्सन कोई भी जाके उसके अंदर वेल्डिंग करना शुरू कर दिया, तो क्या होगा, जो टैंक है वो तो फट जाएगा ना, आग लग जाएगी उसमें। तो इसलिए पहले क्या होता है, जिस भी चीज़ का कंटेनर है वो उसके साथ साथ उसके खाली होने के साथ साथ उसकी जो भी वेपर्स रहती हैं वो भी निकालनी होती हैं, सब कुछ रिलीज़ हो जाता है, उसी के बाद confined space में वर्क करने पहुंचाते हैं, कोई भी वर्क कर रहा हो, ठीक है। उसके बाद ये देखा जाता है कि जो भी पर्सन जा रहा है उसको सारा सामान प्रोवाइड हो रहा है या नहीं, उसको लेडर प्रोवाइड हो रही है या नहीं, उसको लाइट की पूरी जो भी लाइट जो भी उसे यूज़ करनी होगी, क्योंकि confined space में लाइट तो होती नहीं है इतनी, रोशनी भी तो ज़रूरी है ना काम करने के लिए, तो उसे टॉर्च लाइट प्रोवाइड करानी होगी। साथ ही उसका ब्रीथिंग अपरेटस भी उसके साथ होना चाहिए ताकि उसे सांस लेने में प्रॉब्लम ना हो, है ना, और बाहर एक अटेंडेंट भी होना चाहिए। तो सबसे पहले क्या होता है, पहले वर्क परमिट के टाइम पे ये सारी चीज़ें चेक कर ली जाती हैं कि जो जो सामान ज़रूरत का रहेगा वो सारा अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई अपन एंट्री कैसे लेते हैं उसमें। अब ये देखिए, ये एक पिक्चर है, इस तरीके से एंट्री ली जाती है कोई भी confined space में, है ना। ये पोजीशन रहेगी, इस तरीके से आप एंटर कर सकते हैं confined space में, ठीक है। ये देखिए, ये इतना छोटा वे होता है, जो भी ये ओपनिंग दिख रही है आपको, ये ओपनिंग रहती है, इसके अंदर से आप जा सकते हैं और फिर वर्क करना शुरू कर सकते हैं confined space में। अब ये देखिए, वैसे ही एक और सिमिलर पिक्चर है। अब इसमें क्या बोल रहा है, वो लगा हुआ है यहाँ पे, आ, ये नोटिफिकेशन दिख रहा है यहाँ पे, ये लिखा हुआ है डेंजर और confined space entry by permit only. इसमें ये इंडिकेट कर रहा है इसको कि सिर्फ परमिट होने पर ही आप एंट्री कर सकते हैं। जब confined space में वर्क करने के लिए परमिट मिलेगा तभी काम शुरू हो सकता है, ऐसे ही कोई एंट्री नहीं ले सकता, ठीक है। तो इसके लिए वर्क परमिट होना बहुत ही कंपलसरी है, तभी आप वर्क कर सकते हैं जाके, ठीक है। अब ये देखिए confined space में वर्क करने के एक छोटा सा डायग्राम है, इसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि स्टैंड बाय वर्कर लगा हुआ है, ये लैडर गई हुई है, ये सेफ्टी हार्नेस उसे पहनाया गया है ताकि कोई भी प्रॉब्लम आए तो ये हार्नेस वर्क कर सके। इमरजेंसी एस सी बी ए रखा हुआ है यहाँ पे, और ब्रीथिंग अपरेटस रखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, सेल्फ कंटेंट ब्रीथिंग अपरेटस जिसे बोलते हैं। अलार्म हॉर्न लगा हुआ है यहाँ पे ताकि कोई भी इमरजेंसी आए तो ये हॉर्न बजा सके जो भी स्टैंड बाय वर्कर है उसका, ठीक है। Gas and fumes collected at source, ठीक है, क्या हो रहा है ये गैस एंड फ्यूम्स, जैसे कि मैंने बताया उसकी क्लीनिंग कर रहे हैं ना पहले, वेपर्स वगैरह जो भी हैं उन्हें बाहर निकालना, ठीक है, उसके बाद क्या है वर्क कर सकते हैं। तो ये confined space का ये डायग्राम है, इस तरीके से ही वर्क किया जाता है confined space में। नेक्स्ट और क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखना चाहिए उनके बारे में बताती हूँ। तो देखिए ये कुछ पॉइंट्स हैं जिन्हें हमें याद रखना चाहिए जब भी हम confined space में वर्क करने जाएं, ठीक है। हमें बेवजह एंट्री उसमें नहीं लेना चाहिए confined space में, ठीक है। जब पूरा उसका सेफ्टी परमिट बन जाए, वर्क परमिट बन जाए, उसके बाद ही हमें एंट्री लेनी चाहिए। हमें कोई भी ऐसे सामान, जैसे कि कोई भी ऐसा सामान उसमें नहीं लेके जाना चाहिए, कोई भी केमिकल हुआ या कोई भी ऐसी चीज़ जो ज़रूरत का नहीं है, ठीक है। ना ही ऐसा कोई इक्विपमेंट लेके जाना चाहिए जिसकी हमें ज़रूरत ही नहीं है। confined space में सिर्फ उतना ही मटेरियल लेके जाया जाता है जितना हमें यूज़ हो, ठीक है। कभी भी confined space में कुछ खाना नहीं चाहिए, कुछ पीना ना चाहिए और स्मोकिंग तो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, ठीक है। Confined space में ये तीन चीज़ें नहीं करनी चाहिए, खाना नहीं चाहिए कुछ भी, कुछ भी आपको पीना नहीं चाहिए और स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। और कभी भी कोई शॉर्टकट नहीं आजमाना चाहिए कि जिसकी वजह से आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाए, है ना। तो ये सारी चीज़ें थी कन्फाइंड वर्क सेफ्टी के, ठीक है। Confined space में आप कैसी सेफ्टी प्रोवाइड कर सकते हैं, कैसे सेफली काम कर सकते हैं जिसकी वजह से जो काम करने जा रहा है उसे भी कोई हार्म ना हो और काम भी जो है वो इजीली पूरा फिनिश हो जाए, ठीक है। तो ये था confined space work safety. So thank you.